तो इस वीडियो में आप जानेंगे ये एकमात्र स्किल जो आपको सीखना पड़ेगा अगर आप एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, अडानी, अंबानी और टाटा जैसा अगर आप सफल बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो ये स्किल आपको सीखना बेहद जरूरी है। बिना स्किल के आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। शुरू करते हैं इस वीडियो। तो यहाँ पे कुछ स्किल्स आपको सीखना पड़ेगा, कुछ स्किल्स आपको जानना पड़ेगा अगर आप एक सफल एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं। और अगर आपको मास्टर बनना है, अगर आपको सक्सेसफुल बनना है तो आपको लेवरेज, ये जो लेवरेज की भाषा जो होती है, परिभाषा जो होती है, जो आप देख पा रहे हैं कि लेवरेज क्या होता है, लेवरेज आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा अपने बिजनेस में अगर आप खुद को सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं। अगर आप पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाना चाहते हैं, दस किलोमीटर का सफर करना चाहते हैं, तो आप क्या करते हैं, चल के जा सकते हैं, उसमें ज़्यादा समय लगेगा। आप बाइक के माध्यम से जा सकते हैं, आप फ्लाइट के माध्यम से जा सकते हैं, आप हेलीकॉप्टर के माध्यम से जा सकते हैं, आप रॉकेट के माध्यम से भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो लेवरेज या टूल इस्तेमाल कर रहे हैं पॉइंट ए से पॉइंट बी तक पहुंचने के लिए, इसको कहते हैं हम लेवरेज को। जो भी टूल आप इस्तेमाल कर रहे हैं जिसके माध्यम से आपका जो काम करने का तरीका है वो आसान हो जाता है, आपका जो point A to point B, आपका जो मंजिल है वहां तक पहुंचना आपके लिए आसान हो जाता है। तो इसमें क्या क्या आ जाता है? सबसे पहला आता है कि कैपिटल, पूंजी। जब भी आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, सबका ये पहला प्रॉब्लम होता है कि पैसा नहीं है मेरे पास बिजनेस शुरू करने के लिए। तो पैसा कहाँ से रेस करें? इतने जो अरबपति, करोड़पति, बिलियनर्स हैं, इनका पैसा कहाँ से आता है? Adani, Ambani, Bill Gates, Jeff Bezos, इनका पैसा कहाँ से आता है? इनका नेटवर्थ जो हम चिल्लाते हैं इतना बिलियन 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 बिलियन, इनका बिलियन डॉलर तो इनके बैंक अकाउंट में नहीं है, ठीक है। तो इनका वेल्थ कहाँ से शुरू होता है? वेल्थ होता है क्योंकि ये कैपिटल रेस करते हैं अपने बिजनेस को शुरू करने के लिए, बढ़ाने के लिए, एक्सपैंड करने के लिए, स्केल करने के लिए, या किसी नए कंपनी को, को खरीदने के लिए। यहाँ पे दो तरीके से आप कैपिटल रेस कर सकते हैं। सबसे पहला होता है कि डेट, मतलब कर्जा, बैंक से आपने कर्जा लिया, किसी दूसरे से कर्जा लिया, आपको यहाँ पे सूद देना पड़ता है, इंटरेस्ट देना पड़ता है। दूसरा होता है कि आप सूद अगर नहीं देना चाहते हैं तो फिर आप अपने कंपनी का मालिकाना हक जो है वो सेल कर सकते हैं। मालिकाना हक मतलब इक्विटी। जी हाँ, आप इक्विटी सेल कर सकते हैं, आप वेंचर कैपिटलिस्ट को सेल कर सकते हैं, आप पब्लिक मार्केट में सेल कर सकते हैं। आप अपने कंपनी का मालिकाना हक बेचा और वहां से आपने पैसा उठाया। ये होता है सबसे easiest and it is the widely used method of raising capital. बहुत सारे लोग बूटस्ट्रैप करते हैं, अपने पॉकेट से पैसा डालते हैं, मैं भी वही करता हूँ। और इसमें एक एडवांटेज भी होता है, डिसएडवांटेज भी होता है, क्योंकि आपके पास लिमिटेड पैसा होता है, unless and until you are a billionaire या आपको कोई प्रॉपर्टी छोड़ के गया है, राइट। सो इसी सबसे पहला चीज जो है, raising capital is a leverage. अगर आपके पास पैसा होता है, maybe it's debt, maybe it's equity. जैसे अगर आप अपना जो कंपनी का स्टॉक, जिसको स्टॉक मार्केट कहते हैं, स्टॉक मार्केट में क्या होता है, कंपनी का जो मालिकाना हक है वो बेचा जाता है। आप एक कंपनी का मालिकाना हक खरीदते हो और उसका जो शेयर प्राइस है वो शेयर प्राइस कंपनी को देते हो और वो पैसा जो है कंपनी के पास आता है, कंपनी उसको रोटेट करता है, वो पैसा उसके लिए वो यूज करता है अपने बिजनेस को चलाने के लिए। या बैंक से आप कर्जा लेते हो ताकि आप अपने बिजनेस को चला सकते हैं। तो ये होता है raising capital. This is a form of leverage to run your business and grow your business. दूसरा हो जाता है डेलीगेशन। इसका मतलब ये है कि अगर आप, जैसे मेरे साथ ये बहुत होता है, अगर आपको सब कुछ आता है, अकाउंटिंग आता है, मार्केटिंग आता है, सेल्स आता है, प्लानिंग आता है, रिसर्च रिसर्च एंड डेवलपमेंट आता है, वेब डेवलपमेंट, सब कुछ आता है, पर आप जब ग्रो करना चाहते हैं तो आप अकेले ये सब नहीं कर सकते। आपको एक टीम चाहिए होगा जो आप जो करना चाहते हो, maybe you are an expert but you are giving the work to them so they can do it better and they can do it on behalf of you. ये चीज आपको समझना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा, आप बर्नआउट हो जाओगे, आप पूरा जो काम है वो कर नहीं पाओगे, ज्यादा कस्टमर्स को केटर नहीं कर पाओगे, अपने बिजनेस को ग्रो नहीं कर पाओगे, अपने बिजनेस को आप स्केल नहीं कर पाओगे। तीसरा होता है कि अलग अलग जो टूल्स होते हैं उसको यूज करना। कैसे टूल्स होते हैं? अगर आप फॉर एग्जांपल कोडर हैं, अगर आपने ऐप डेवलप किया है, अगर आपने एक Facebook बनाया है, कोई भी गूगल बनाया है, ये कोड है। अगर आप कोड बनाते हैं तो कोड आपके लिए काम करता है। तो फॉर एग्जांपल Facebook, गूगल या कोई भी ये जो वीडियो देख रहे हो Youtube पे, ये भी आपके कोड के ऊपर ही बनाया गया है। So you can use code as a leverage to grow your business. दूसरा हो जाता है मीडिया। मीडिया जैसे ये वीडियोस मैं बना रहा हूँ, ये एक मीडिया मैं तैयार कर रहा हूँ जो आप देख रहे हैं, और जब आप देख रहे हैं वो आप हमारे बारे में जान पा रहे हैं। और इसी तरीके से आप देखोगे टीवी चैनल्स या जितने भी एंटरटेनमेंट के चैनल्स होते हैं वो मीडिया प्रोड्यूस करते हैं, मीडिया को इस्तेमाल करते हैं दस साल, बीस साल, चालीस साल। अभी आप अभी भी आप देखोगे तीस साल पुराने मूवीज जो है आप Youtube में देख सकते हैं, वहाँ पे आप ऐड देखते हैं तो वो कंपनी जो है जिसके पास इसका मालिकाना हक है उससे वो पैसा कमाता है। तीस साल पुराना चीज है पर उससे भी वो पैसा कमा रहा है। So media can be used to create value, to create wealth. तीसरा हो जाता है पैटेंट और प्रोसेसेस। अगर आपके पास कोई स्पेशल पैटेंट है या प्रोसेस है किसी चीज को करने के लिए, उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आप उससे पैसा कमा सकते हैं। That is a form of leverage. अगर आपके पास पैटेंट है, वो कोई चीज कोई इस्तेमाल करना चाहता है अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए, अपना पैटेंट आप उसको सेल कर सकते हैं और उसके माध्यम से आप रॉयल्टी इनकम कर सकते हैं। पंद्रह साल, बीस साल, जितने दिन आपके पास रॉयल्टी, आपके पास पैटेंट का जो लाइसेंस है वो आपके नाम जितना दिन रहेगा। चौथा चीज हो जाता है वो ये है कि क्या आपका बिजनेस जो है वो फिजिकल है या डिजिटल है। बोलने का मतलब हो जाता है अगर आपका बिजनेस फिजिकल है तो आप एक लिमिटेड एरिया में रह सकते हो। अगर आपको स्केल करना है तो उसमें बहुत रिसोर्सेज चाहिए होते हैं, वहां पे भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर आप अपना ट्रक का ट्रकिंग का बिजनेस, ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, आपको ट्रक चाहिए होगा। ट्रक आप कैसे नए खरीद सकते हो? आपने बैंक से लोन लिया या आपने अपना पब्लिक कंपनी खोला, आपने शेयर सेल किया किसी वेंचर कैपिटलिस्ट को, या आपने ओपन मार्केट में आईपीओ के माध्यम से आपने कंपनी का शेयर बेचा, वहां से लोगों ने आपको पैसा दिया, फिर उससे आपने ट्रक खरीदा, ट्रक खरीदने ज्यादा ट्रक खरीद के आपने अपने बिजनेस को एक्सपेंड किया। ये हो गई आपकी फिजिकल लेवरेज। दूसरी हो जाती है डिजिटल लेवरेज। अगर आप Facebook करना चाहते हो, आप दिल्ली में रह के कर सकते हो, आप ढाका में रह के कर सकते हो, आप लंदन में रह के कर सकते हो, आपको सिर्फ इंटरनेट चाहिए होगा। So that is a digital asset. तो यहाँ पे भी डिजिटल एसेट अगर आपके पास होता है, डिजिटल बिजनेस अगर आपके पास होता है, उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आसानी से पहुंचने के लिए। So this is how you can use leverage to grow your business, become successful and become a millionaire without much headache.
इस चीज़ को अगर आप समझ जाते हैं, लेवरेज चीज़ को अगर आप समझ जाते हैं, तो आपको सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने से कोई नहीं रोक सकता। हाँ, आपको रास्ते में जाते वक्त बम्पर तो आएंगे, गड्ढे भी आएंगे, ट्रैफिक सिग्नल भी आएगा, पर अगर आपका मकसद आपको पता है कि मुझे पॉइंट बी तक जाना है, तो आप आसानी से लेवरेज के माध्यम से उस जगह पे आसानी से जल्दी पहुंच सकते हैं।